सो, हमने पहला ट्रेड ले लिया है। तो इस ट्रेड लेने के पीछे का वजह ये देखिए, आज मार्केट जो है ग्लोबल मार्केट अगर हम देखते हैं तो ग्लोबल मार्केट में यहाँ पर जो है यूएस मार्केट की बात किया जाए तो ये पॉजिटिव है, जिसके वजह से यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल पे होने के बावजूद भी जो है मैंने कॉल साइड ट्रेड लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूएस मार्केट तो टोटली ग्रीन है। और अगर हम बात करें यूरोपियन मार्केट तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा निगेटिविटी नहीं दिख रहा है। और एशियन मार्केट की भी बात करें तो उतना कुछ ज़्यादा निगेटिव नहीं है, कुछ कुछ नेगेटिव है, कुछ पॉजिटिव है, मिक्स्ड रिएक्शन है। सो मैंने एक ट्रेड तो ले लिया है, इस ट्रेड में प्रॉफिट होगा या फिर लॉस होगा वो तो जब ट्रेड होने के बाद पता चलेगा कि मेरा प्रॉफिट होता है या फिर लॉस होता है। सो यहाँ पर हमने तो ट्रेड ले चुका है, तो यहाँ पर हमको छोटा सा प्रॉफिट तो हो रहा है, बट ये प्रॉफिट कितना बड़ा हो सकता है। अगर प्रॉफिट होता है तो बड़ा प्रॉफिट लेंगे और अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए जाएंगे। कल पहला ट्रेड जो है स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं किया गया, जिसकी वजह से जो प्रॉफिट 1400 प्रॉफिट हुआ था वो भी जो है प्रॉफिट में नहीं था। सो ये वाला प्रॉफिट आज हम देखेंगे कि क्या होता है, कि हम अगर बढ़ेगा, जो अभी resistance level second candle five minute में अगर आप देख रहे होंगे, देखते हैं तो ये वीडियो तो बाद में आएगा। सो यहाँ पर रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, स्ट्रांगली रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है, but let's see what will happen this. ये यहीं पर ट्रेड कर रहा है साइडवेज ही, मतलब वहीं पर रुका हुआ है, ना ऊपर जा रहा है और ना ही नीचे जा रहा है, बस इतना ही प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप टाइमिंग देख सकते हैं, टाइम जिस तरह हो रहा है। सो यहाँ पर हम वीडियो को बीच-बीच में पॉज भी करेंगे, क्योंकि अगर बड़ा मोमेंटम नहीं आते रहेगा तो यहाँ पर वीडियो चलते रहेगा, तो वीडियो लेंथी होगा तो भी वहाँ कोई मतलब नहीं बनेगा। अगर लॉस भी होता है तो भी वो आपको वीडियो देखने को मिलेगा और प्रॉफिट होता है तो भी आपको देखने को मिलेगा। सो अभी फ़िलहाल थोड़ा सा लॉस चल रहा है, ढाई सौ तीन सौ के आसपास प्रॉफिट गया था, फिर लॉस आया, फिर से प्रॉफिट में जा रहा है। ये प्रॉफिट लॉस छोटा मोटा हो रहा है, देखते हैं क्या होता है ट्रेड। हमने स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाया हुआ है 180 का, अगर 180 जाता है, नीचे जाता है मार्केट आज, तो हमारा एग्जिट हो जाएगा ऑटोमेटिकली विथ स्टॉप लॉस। यहाँ पर दोनों साइड ही रिस्की ट्रेड है, यहाँ पर ऊपर भी जाने का चांस है, नीचे भी जाने का चांस है। देखिए यहाँ पर आप अगर चार्ट पैटर्न देखते हैं तो बहुत ही स्ट्रिक्ट यहाँ पर बन रहा है, यहाँ पर ऊपर ना जा पा रहा है और ना ही नीचे भी नहीं आ पा रहा है। अगर आप मेरा बाद में अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं, टेन लाख टारगेट चैलेंज वाला वीडियो अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर मैं आपको डिटेल में चार्ट पैटर्न में समझाऊंगा कि मैंने क्यों ट्रेड लिया है, क्या लिया है, वो आपको वहाँ पर चार्ट पैटर्न में मैं उसका लॉजिक क्या है वो सारा बताऊंगा। लेकिन इस वीडियो में आप देख सकते हैं अभी तो मेरे को लॉस चल रहा है, छोटा मोटा यहाँ पर loss loss profit loss profit चल रहा है। बता दूं ये ट्रेड जो है रिस्की है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। अगर मार्केट नीचे आएगा तो बहुत तेज़ी से भी नीचे आ सकता है, अगर उस ब्रेकआउट को देगा तो ऊपर तेज़ी से भी जा सकता है, बट यहाँ पर और 10 पॉइंट अगर नीचे जाता है तो हमारा लॉस होगा, बट अभी तो प्रॉफिट में ही चल रहे हैं, प्रॉफिट में नहीं बल्कि प्रॉफिट एंड लॉस के बहुत ही करीब हैं, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। यहाँ से ऊपर जाने के लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है, ढाई सौ तक जा रहा है, उससे ज़्यादा बड़ा मुश्किल हो रहा है ढाई सौ को पार करके, 300 भी टच नहीं कर रहा। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है रेजिस्टेंस को बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा है इसको ब्रेकआउट देने के लिए। तो देखते हैं इसको ब्रेकआउट देता है या फिर क्या होता है, वो तो देखेंगे इस वीडियो में पूरा होते तक प्रॉफिट या फिर लॉस, ये तब तक प्रॉफिट नहीं होगा तब तक देखेंगे। सो यहाँ पर 300 प्लस लॉस में जा रहा है, तो लगता है मार्केट नीचे आने की कोशिश कर रहा है ज़्यादा से ज़्यादा। सो और लगता है यहाँ पर और छः पॉइंट्स या फिर छः सात पॉइंट नीचे आता है तो हमारा लॉस हो सकता है। यहाँ पर तो अभी थोड़ा सा रिकवरी दिया है, बस 10 पॉइंट अभी और देखना है कि किधर जाता है। अगर 10 पॉइंट नीचे आता है तो कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस लगा हुआ है, लॉस होता है तो भी हम मार्केट हमारे हिसाब से हमेशा नहीं चलता है। सो अभी तो अब लॉस तो जब तक लॉस नहीं होता तब तक हम इस पे उम्मीद बैठाए रखेंगे, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। क्योंकि प्रॉफिट भी ढाई सौ से 300 के आसपास गया था, अभी लॉस भी 300 के आसपास आया है, तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। सो मार्केट तो नीचे ही जा रहा है, निफ्टी, Banknifty, फिन निफ्टी सारे ही नीचे जा रहे हैं। हमने स्टॉप लॉस को 180 से 175 कर दिया, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा रीजनेबल सा सपोर्ट देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर इतना रखा है। बट 400 प्लस जो है नेगेटिव गया था, लॉस हो रहा था, जिसको अभी रिकवर करके 100-150 के आसपास जो है अभी ट्रेड कर रहा है लॉस में। ये फिर से लॉस में हो रहा है, अभी तो लग रहा है लॉस ही हो सकता है, क्योंकि अभी 10 पॉइंट और नीचे गया तो फिर समझो कट गया अपना। लेकिन अभी तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा सख्ती से, बहुत ज़्यादा यार ये स्ट्रगल कर रहा है, ना ऊपर जा पा रहा है ना ही नीचे जा पा रहा है। तो देखना ही पड़ेगा क्या होता है। इतना जल्दी तो ये डिसीजन नहीं ले रहा है कि ऊपर जाना है कि नीचे जाना है। 500 प्लस लॉस दिखा रहा था, अभी तो 420 465, बट अब लग रहा है शायद हमारा एसएल हिट हो जाएगा, जो कि 175 पे है। तो लग तो रहा है छः सात पॉइंट यहाँ से चार पाँच पॉइंट नीचे गया तो फिर हमारा कट जाएगा एसएल। 750 के आसपास हमारा लॉस होने का हाई चांसेस है। तो let's see what will happen.
अभी तो बस रुका हुआ है, बट ज़्यादा चांसेस है कि इसमें लॉस होने का ज़्यादा चांसेस है, बट उम्मीद है, थोड़ा सा उम्मीद है, बस छोटा सा उम्मीद बचा हुआ है कि प्रॉफिट हो सकता है। नहीं, यहाँ पर हो गया लॉस। सो यहाँ पर देख सकते हैं सेवन थर्टी टू रुपीज़ का जो है पहला ट्रेड में लॉस ले लिया है। सो कोई बात नहीं, देखते हैं नेक्स्ट टाइम अगर अगर इजी ट्रेड मिलता है तो तब देखेंगे। यहाँ पर मैं पहले ही कहा था कि ये ट्रेड जो है वो रिस्की ट्रेड है, यहाँ पर रिस्की बहुत ज़्यादा है, बट यहाँ पर मेरे को लग रहा है मार्केट आज ऊपर साइड ही ज़्यादा मोमेंटम देखने को मिलेगा, बट अभी जो है फ़िलहाल नीचे की साइड आया है, जो कि यहाँ से सपोर्ट लेके थोड़ा देर और जो है यहाँ पर जिस लेवल पे है तो यहाँ से जो है थोड़ा सा और नीचे आके ऊपर कट लेगा, यानी कि लगभग 160 या फिर वन फिफ्टी फाइव से ज़्यादा नीचे आने को उम्मीद नहीं है। But let's see what will happen market.